फ्रेंड्स, smarteduacademy की Optional Geography में आप सभी का स्वागत है। देखिए, आज हम लोग temperate cyclone के बारे में पढ़ेंगे कि ये कैसे बनते हैं, कैसे इनका डेवलपमेंट होता है और फिर कैसे ये नष्ट होते हैं। इन सब चीजों को हम लोग डिटेल में देखने वाले हैं। देखिए, अगर आप मेरी पेड क्लासेस ज्वाइन करना चाहते हैं तो मुझे seven nine zero five two five one three two eight पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और पेड क्लासेस की जानकारी ले सकते हैं। आ, देखिए, पहले यहाँ पे हम लोग जो बातें डिस्कस करने जा रहे हैं, हो सकता है अभी ये आपके समझ में ना आए, क्योंकि जब मैं आपको इस फिगर के माध्यम से सभी बातें समझाऊंगा तो आपको ये बातें अच्छे से समझ में आ जाएंगी। पर किसी भी चीज को समझने के लिए कुछ थ्योरी आवश्यक होती है, तो पहले हम लोग थ्योरी के ऊपर बात कर लेते हैं। देखिए, जो शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात है या जो temperate cyclone है, इनको समझाने के लिए, इनके कारणों को समझाने के लिए बहुत सारे सिद्धांत बनाए गए हैं। उसी में से एक सिद्धांत है ध्रुवीय वाताग्र सिद्धांत। तो ये सबसे ज्यादा फेमस, सबसे ज्यादा प्रचलित सिद्धांत है और इसको सबसे ज्यादा मान्यता प्राप्त है। तो आज हम लोग इसी सिद्धांत की बात करेंगे। देखिए, शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात की, की उत्पत्ति के संबंध में प्रतिपादित किए गए अभी तक के सभी सिद्धांतों में जो ध्रुवीय वाताग्र सिद्धांत है, ये वास्तविकता के सबसे ज्यादा पास है। जैसा कि मैंने आपको बताया, पछुआ पवन की पेटी में ध्रुवीय तथा उष्णकटिबंधीय वायु राशियां एक दूसरे के आसपास विपरीत दिशाओं में प्रवाहित होती हैं। देखिए क्या होता है, जो पछुआ पवन की पेटी है हमारी, वहां पे एक तरफ से आ जाती है ध्रुवीय वायु राशियां। ध्रुवीय मतलब जो ठंडी हवाएं होती हैं। तो ध्रुवीय वायु राशि के बारे में ऑलरेडी मैंने आपको पढ़ाया है। तो ध्रुवीय वायु राशि आई एक तरफ से और दूसरी तरफ से हमारी गर्म वायु राशियां आई, यानी उष्ण कटिबंधों से वायु राशि आई, और ये एक दूसरे से टकराती हैं, यानी कि ये एक दूसरों के एक दूसरे के आ, कह लीजिए आसपास विपरीत दिशाओं में प्रवाहित होती हैं। जैसा कि यहाँ पे दिखाया गया है, ये देखिए इधर प्रवाहित हो रही है, ये इधर प्रवाहित हो रही है। फिर विपरीत गुण वाली इन वायु राशियों के एक दूसरे के संपर्क में आने से असातत्य पृष्ठ का निर्माण होता है। इसे ध्रुवीय वाताग्र की संज्ञा प्रदान की गई है। तो ये संपर्क में आती है तो इससे एक असातत्य पृष्ठ बन जाता है इनके बीच में, जो ये बाद में और डेवलप होता है, तो इसी को ध्रुवीय वाताग्र की संज्ञा दी गई है। तो देखिए, यहाँ तक हम लोगों ने देखा कि ध्रुवीय क्षेत्रों से वायु आई और वहीं पे हमारे जो उष्णकटिबंधीय क्षेत्र है वहां से वायु आई, और ये जो वायु है एक दूसरे की विपरीत दिशा में प्रवाहित हो रही है। उसके बाद हम लोगों ने देखा क्योंकि ये एक दूसरे की विपरीत दिशा में प्रवाहित हो रही है तो इनके बीच में एक असातत्य पृष्ठ बन गया। अब देखिए क्या है कि विपरीत दिशा में प्रवाहित होने वाली पवन धाराओं के कारण प्रबल पवन कर्तन पाया जाता है, यानी कि विंड शीयर, यानी कि हवाएं जो है एक दूसरे को काटती हुई निकलती हैं, क्योंकि ये विपरीत दिशा में प्रवाहित हो रही हैं तो एक दूसरे को ये काटते हुए निकलती है, जिसकी वजह से पवन कर्तन या विंड शेयर पाया जाता है। विपरीत दिशा में प्रवाहित होने वाली तथा तापमान एवं घनत्व घनत्व में विभिन्नता से युक्त दो वायु राशियों के सीमांत पृष्ठ पर तरंगे उत्पन्न हो जाती हैं, यानी कि जो सीमांत हिस्सा है, यानी कि दोनों की जो सीमा का हिस्सा है, जो जिसे हम लोग सीमांत पृष्ठ कहते हैं, इसको मैंने आपको फ्रंट वाले चैप्टर में पढ़ाया है। तो जो सीमांत पृष्ठ है वहां पे कुछ तरंगे बन जाती हैं, और ये तरंगे बन जाने का कारण क्या है? देखिए जाहिर सी बात है, एक हवा जो आ रही है ध्रुवों से उसका तापमान कम होगा और जो उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों से आ रही है उसका तापमान अधिक होगा। वहीं पे अगर हम लोग आर्द्रता या ह्यूमिडिटी की बात करें तो इसके पास आर्द्रता भी कम होगी ठंडी हवा के पास। वहीं ये जो गर्म वाली हवा है इसके पास आर्द्रता या ह्यूमिडिटी भी ज्यादा होगी। इसकी वजह से क्या होता है कि सीमांत पृष्ठ जो है वहां पे तरंगे बन जाती हैं। अब देखिए तरंगे भी दो तरह की होती है, एक ऐसी तरंगे होती हैं जो बनी लेकिन उनका आयाम नहीं बढ़ता, यानी कि उनमें एक तरह से कह लीजिए कोई बढ़ोतरी नहीं होती है, कोई वृद्धि नहीं होती है। लेकिन कुछ तरंगे ऐसी भी होती है जो बनने के बाद लगातार बढ़ती जाती हैं और इसी की वजह से चक्रवात जन्म लेता है। तो कुछ तरंगे ऐसी होती है जिनकी उत्पत्ति के उपरांत किसी प्रकार का विकास नहीं होता और इनके आयाम में वृद्धि भी नहीं होती। इसके विपरीत कुछ ऐसी तरंगे होती हैं जिनके आयाम में निरंतर वृद्धि होती है और जो विकास की विभिन्न अवस्थाओं से होकर गुजरती हैं। आयाम में निरंतर वृद्धि के साथ ही गर, आ, ये गर्त होगा, गर्त चक्रों का विकास होता है। ऐसी तरंगे अस्थिर कही जाती हैं, यानी कि एक हम लोगों ने देखिए इनस्टेबिलिटी पढ़ी है आ, पिछले चैप्टर में जब मैंने आपको रुद्धोष्म ताप वगैरह पढ़ाया था तो मैंने आपको वायु की अस्थिरता पढ़ाई थी जिसमें वायु धीरे धीरे ऊपर उठने लगती है। अब देखिए ये जो अस्थिर तरंगे हैं इसकी वजह से क्या होता है, इन तरंगों से वाताग्र का संतुलन भंग हो जाता है, जिसे पुनः स्थापित करने के प्रयास में दोनों ओर से हवाएं चल पड़ती हैं। यानी कि देखिए क्या हुआ कि जो ये तरंगे बन गई, इन तरंगों की वजह से जो अस्थिरता आई उसकी वजह से वाताग्र का संतुलन भंग हो गया और अब ये संतुलन जो टूट गया है इसको फिर से बनाने के लिए दोनों तरफ से हवाएं चल पड़ती हैं। धरातल जनित घर्षण, प्रबलता बल और प्रवणता बल और कोरियालिस बल के सम्मिलित प्रभाव से इनकी दिशा चक्राकार हो जाती है। अब देखिए दोनों ओर से हवाएं तो आ रही हैं, लेकिन हमने देखा है चक्रवात में हवाएं गोल गोल चलती हैं इस तरह से। तो ये गोल क्यों चलती हैं, चक्राकार क्यों चलती हैं? इसका कारण है एक तो धरातल से ये हवाएं जब रगड़ती हैं उससे पैदा होने वाला घर्षण, दूसरा कारण है प्रवणता बल जिसके बारे में मैंने आपको पढ़ाया है आ, प्रवणता बल के बारे में, और तीसरा है कोरियालिस बल, इसको भी हम लोग पढ़ चुके हैं। तो इन तीनों के सम्मिलित प्रभाव से इनकी दिशा चक्राकार हो जाती है। और देखिए इनकी जो उत्पत्ति होती है मुख्यतः धरातल के निकट होती है। अच्छा, वाताग्र पर तरंगों की उत्पत्ति के कई कारण हो सकते हैं। ये जो तरंगे उत्पन्न होती हैं हम लोगों ने यहाँ पे देखा, ये क्यों होती हैं, तो इसके कई कारण हो सकते हैं। एक तो हम लोगों ने देखा ही है कि यहाँ पे जो तापमान है उसमें अंतर होता है। इसके साथ ही पर्वतों की उपस्थिति के कारण भी तरंगे उत्पन्न हो सकती हैं, यानी हवाएं जहाँ पे बह रही हैं वहां पे पर्वत है तो पर्वत से टकरा के यहाँ पे तरंगे उत्पन्न हो सकती हैं। स्थल और स्थल और जल के तापमान में अंतर के कारण तरंगे उत्पन्न हो सकती हैं। सागरीय धाराओं के कारण ये तरंगे उत्पन्न हो सकती हैं। अब देखिए एक बात और आती है कि ये जो चक्रवात है, किसी भी प्रकृति में जो भी घटना होती है उसको कंटिन्यू अपने को रखने के लिए एनर्जी चाहिए होती है। तो ये एनर्जी कहाँ से आती है? तो ये जो एनर्जी है ये आती है दोनों वायु राशियों के तापमान और घनत्व में अंतर की वजह से, यानी कि जो दोनों वायु राशियों के तापमान और घनत्व में अंतर है उससे ये हवाएं लगातार चला करती हैं, क्योंकि हम लोगों को पता है कि जो भी पृथ्वी पे हवाएं चलती हैं उसका कारण ही है तापमान और घनत्व में जो अलग-अलग स्थानों पे अंतर पाया जाता है। इसके अतिरिक्त ऊर्जा की देखिए कुछ और जो मात्रा है वो आ, मिलती है शीत वाताग्र पर वायु के आरोहण एवं शीतलन से होने वाली संघनन प्रक्रिया से। क्या होता है देखिए समझ लेते हैं। मान लीजिए जो हमारी गर्म हवा है वो शीतल वायु राशि के ऊपर उठ रही है, तो हमारी जो उष्ण वायु राशि है वो ऊपर जा रही है शीतल वायु राशि की वजह से। तो जब वायु ऊपर जाती है तो हम लोग जानते हैं एक ऊंचाई पे पहुंचने के बाद इसमें संघनन या कंडेंसेशन हो जाता है, यानी बादल बन जाते हैं और फिर वर्षा होती है। अच्छा, जब देखिए वर्षा होती है तो क्या होता है, मान लीजिए ये एक झील है, इस झील के, इस झील का जो पानी है सूरज की गर्मी की वजह से भाप में बदल रहा है। तो भाप में बदलते समय जो ऊष्मा है वो यहाँ पे संरक्षित हो जाती है, यानी कि इस भाप, ये जो भाप में बदलता है या जलवाष्प में बदलता है पानी, इस समय जलवाष्प में क्या होता है, ऊर्जा संरक्षित हो जाती है। आपने पढ़ा होगा कि ऊर्जा को ना नष्ट किया जा सकता है और ना बनाया जा सकता है, तो यहाँ पे ऊर्जा संरक्षित होती है। अब जब फिर से ये जो जलवाष्प थी ये बादल में बदल के और फिर से पानी में बदल जाती है, यानी कि वर्षा हो जाती है, तो इसमें जो जलवाष्प में ऊर्जा थी वो मुक्त हो जाती है, यानी कि फिर से फ्री हो जाती है। और ये जो ऊर्जा है ये जब फ्री हो गई तो इससे क्या होगा, यहाँ पे जो लो प्रेशर बना था, यहाँ पे जो निम्न दाब का क्षेत्र था वो और ज्यादा गहरा हो जाएगा, या कह लीजिए और ज्यादा मजबूत हो जाएगा। और देखिए जितना निम्न दाब का क्षेत्र होगा उतना दूर दूर से हवाएं यहाँ पे आएंगी। तो ये अभी देखिए हम लोगों ने थ्योरी में हर चीज को पढ़ा है। अच्छा, इसकी कुछ देखिए स्टेजेस होती हैं, मैं आपको स्टेजेस में पढ़ाऊंगा। ये जो स्टेजेस हैं इसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा अपना जो Telegram Group में है। जो लोग नए हैं नहीं जानते हैं तो उनके लिए Telegram Group का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। अब मैं ये स्टेजेस नहीं डिस्कस करूंगा, डायरेक्ट आपको फिगर से ये स्टेज समझा दूंगा।
तो देखिए समझते हैं पहली स्टेज से। देखिए आप लोग जानते हैं कि हमारी अर्थ के ऊपर या पृथ्वी पे दो गोलार्ध हैं, उत्तरी और दक्षिणी। तो जो नॉर्थ हेमिस्फीयर है और जो साउथ हेमिस्फीयर है, इसमें हवाओं की दिशा जो है अलग-अलग होती है। इसको हम लोग फेरेल का नियम जानते हैं। फेरेल का नियम है और आपका कोरियालिस बल है, इन सब के प्रभाव के कारण जो विंड की डायरेक्शन है, जो हवा की दिशा है, उसमें परिवर्तन आ जाता है। देखिए फेरेल का नियम क्या कहता है, एक बार रिवाइज कर लेते हैं। फेरेल का नियम कहता है कि उत्तरी गोलार्ध में जो हवाएं हैं वो दाईं दिशा में विक्षेपित हो जाती हैं या दाईं दिशा में मुड़ जाती हैं। इसी चीज को यहाँ पे समझे तो और अच्छे से समझ में आएगा। देखिए ये हवाएं आगे बढ़ रही हैं और किस दिशा में अधिकतर हवाएं किस दिशा में आपको जाती दिख रही हैं, दाईं दिशा में। यानी कि अपने ये देखिए अगर हम लोग ऐसे बनाएं तो ये राइट साइड होगी, ये लेफ्ट साइड होगी, तो ये हवाएं दाईं दिशा में डिफ्लेक्ट हो रही हैं या दाईं दिशा में मुड़ रही हैं। वैसे ही अब अगर इधर से हम लोग देखें तो दायां देखिए इस तरफ हो जाएगा। जाहिर सी बात है जब आपका चेहरा इस साइड होगा तो राइट साइड इधर हो जाएगी और लेफ्ट साइड इधर हो जाएगी। तो यहाँ पे हवाएं ज्यादातर किस दिशा में मुड़ेंगी, इस डायरेक्शन में, यानी कि यहाँ भी दाईं ओर मुड़ेंगी। क्यों ऐसा हो रहा है? क्योंकि हम लोग उत्तरी गोलार्ध में जो temperate cyclone आते हैं या उत्तरी गोलार्ध में आपके जो शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात आते हैं उसकी बात कर रहे हैं। तो उत्तरी गोलार्ध में हवाएं किस दिशा में मुड़ रही हैं, हर बार दाईं ओर मुड़ रही हैं। यहाँ पे भी दाईं ओर मुड़ रही हैं और इधर भी दाईं ओर मुड़ रही हैं। अब देखिए इंक को हटा देते हैं हम लोग पहले। देखिए इधर से जो ये हवाएं आ रही हैं, जाहिर सी बात है ये कौन सी हवाएं हैं, ध्रुवीय क्षेत्रों से आने वाली हवाएं हैं। तो जो ध्रुवीय क्षेत्रों से हवाएं आ रही हैं वो कैसी होंगी, वो ठंडी होंगी, जाहिर सी बात है ये ठंडी होंगी। अच्छा ये हवाएं कौन सी हैं, जो ये वाली हैं, ये ushnkatibandhiy क्षेत्रों से आने वाली हवाएं हैं, तो ये कैसी होंगी, ये गर्म होंगी। अच्छा अगर आर्द्रता की बात करें यानी ह्यूमिडिटी की बात करें तो आर्द्रता यहाँ पे कैसी होगी, जाहिर सी बात है थोड़ी सी कम होगी और यहाँ पे आर्द्रता अच्छी खासी होगी क्योंकि गर्म हवाएं हैं तो इनके पास अच्छी खासी आर्द्रता होगी। और फेरेल का जो नियम है, कोरियालिस बल है, इसकी वजह से क्या है, ये हवाएं एक दूसरे की विपरीत दिशा में बह रही हैं अधिकतर। देखिए ये वाली अपने दाईं ओर मुड़ रही है इसलिए इधर जा रही हैं, ये वाली दाईं ओर मुड़ के इधर जा रही हैं, यानी कि एक आ, ये कह लीजिए इस डायरेक्शन में विंड है ध्रुवीय वाली, और जो हमारी उष्ण वाली हवाएं हैं वो इस डायरेक्शन में एक दूसरे के विपरीत हैं। और इन दोनों के बीच में एक ये पृष्ठ बन गया है, इन दोनों के बीच में एक ये क्षेत्र बन गया है। अब देखिए आगे का कॉन्सेप्ट समझाने से पहले एक आपको कॉन्सेप्ट मैं और रिवाइज करा देता हूं जो हम लोगों ने फ्रंट या वाताग्र के चैप्टर में पढ़ा था। दो तरह के वाताग्र देखे थे, शीत और उष्ण। देखिए उष्ण वाताग्र कहाँ बनता है, जहां पे हवा जो गर्म हवा है जहां पर अपने आप ऊपर उठती है वहां पे उष्ण वाताग्र बनता है। देखिए उठेगी दोनों जगह गर्म वायु राशि जो है वही ऊपर की तरफ जाएगी। जाहिर सी बात है गर्म वायु राशि जो है आ, जो कि हल्की है वही ऊपर की तरफ उठेगी, शीत वायु राशि जो भारी है वो इसको उष्ण वायु राशि को ऊपर उठा देगी।
अच्छा देखिए, लेकिन अंतर क्या है कि जो उष्ण वाताग्र है वहां पे बनता है जहां गर्म वायु राशि अपने आप ऊपर उठती है। जी, इसका मैंने आपको एग्जाम्पल भी एक दिया था कि कुछ स्टूडेंट होते हैं जो अपने आप पढ़ते हैं और कुछ स्टूडेंट से कहना पड़ता है तब वो पढ़ाई करते हैं। तो ये उष्ण वायु राशि जहां पे अपने आप उठती है, आ, ऊपर उठती है, यानी कि ये वैसा स्टूडेंट हो गया जो अपने आप मन लगाकर पढ़ाई करता है। वहीं पे जो शीत वायु राशि है इसके साथ क्या है, ये सॉरी जो शीत वाताग्र है इसकी क्या परिभाषा है कि यहाँ पर जो उष्ण वायु राशि है उसको शीत वायु राशि के द्वारा ऊपर उठाया जाता है। जो शीतल वायु राशि है वो उष्ण वायु राशि को ऊपर उठाती है। तो शीत वाताग्र में ये घटना होती है। अब देखिए यहाँ पे क्या होगा, इस दिशा में शीत वाताग्र बनेगा और जबकि इस तरफ जो है हमारा उष्ण वाताग्र बनेगा। इसका कारण क्या है, देखिए बहुत ही सिंपल कारण है, अभी आप समझ जाएंगे। हम लोगों ने देखा हवाएं जो हैं दाईं तरफ मुड़ रही हैं, तो जब यहाँ पे देखिए सब हवाएं दाईं तरफ मुड़ जाएंगी तो यहाँ पे जो ठंडी हवा है वो बहुत पावरफुल हो जाएगी। ये जो हमारी ध्रुवीय वायु राशि है वो काफी पावरफुल हो जाएगी। तो यह क्या करेगी, तेजी से ये जो हमारी गर्म वाली उष्ण वाली वायु राशि है इसको ऊपर उठाएगी। वहीं पे देखिए दूसरी तरफ यहाँ पे क्या होगा, इस साइड में ये एक्सिस है बीच का, इसके इस साइड क्या होगा, देखिए इस साइड में हम लोगों ने देखा अधिकतर जो गर्म वाली हवाएं हैं वो इधर मुड़ रही हैं, तो यहाँ पे जो गर्म हवाएं हैं वो ज्यादा ताकतवर होंगी, कह लीजिए उनका क्षेत्र ज्यादा व्यापक होगा। तो इसकी वजह से यहाँ क्या होगा, जो हमारी आ, उष्ण वायु राशि है वो अपने आप ऊपर उठ जाएगी। जब अपने आप ऊपर उठ जाएगी तो क्या बन जाएगा, उष्ण वाताग्र बन जाएगा। और यहाँ पे क्या बनेगा, यहाँ पे शीतल वायु राशि, क्योंकि उष्ण वायु राशि को ऊपर उठा रही है तो यहाँ पे शीत वाताग्र बन जाएगा। अब देखिए जो भी बेसिक कॉन्सेप्ट है हम लोगों ने समझ लिया है। अब आपको बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा कि ये जो आ, चक्रवात है, जो temperate cyclone या ushnkatibandhiy chakravaat है, ये कैसे बनते हैं। तो पहला स्टेप हम लोगों का वही है कि उष्ण वायु राशि आई और मुड़ के इस डायरेक्शन में चली गई, शीत वायु राशि आई और मुड़ के इस डायरेक्शन में चली गई। यानी कि जो दोनों हवाएं हैं, गर्म हवा और ठंडी हवा, या जो गर्म वायु राशि और जो ठंडी वायु राशि है वो एक दूसरे की विपरीत दिशा में बह रहे हैं। इनके बीच में एक पृष्ठ बन गया है। इसके साथ ही क्या हो रहा है, जो शीतल वायु राशि है वो यहाँ पे गर्म वायु राशि को धक्का दे रही है, जिसकी वजह से शीत वाताग्र बन गया है। और वहीं पे यहाँ पे भी जो गर्म वायु राशि है वो लगातार ऊपर की तरफ उठ रही है, क्योंकि ये बहुत ज्यादा सक्रिय है, तो इसकी वजह से यहाँ उष्ण वाताग्र बन गया है। अब देखिए होगा क्या, जाहिर सी बात है जब दोनों तरफ लगातार प्रेशर पड़ेगा, अब यहाँ पे भी उष्ण वायु राशि को ऊपर उठने के लिए मजबूर किया जा रहा है, यानी कि उष्ण वायु राशि से शीत वायु राशि कह रही है कि आप ऊपर की तरफ उठो। सेम चीज यहाँ भी हो रही है, यहाँ भी जो उष्ण वायु राशि है वो अपने आप ही ऊपर की तरफ उठ रही है।
इससे क्या होगा, देखिए ये जो बीच वाला एरिया है इसमें एक मोड़ आ जाएगा, यानी कि एक कर्व जैसा दिखने लगेगा। देखिए ये वाला जो हमारा सीधी लाइन थी जो आपको डार्क कलर की दिख रही थी, इसमें एक परिवर्तन, एक मोड़ आ गया है। अच्छा देखिए इसके ऊपर ये जो लाइन्स है ये क्या है, जाहिर सी बात है ये समदाब रेखाएं हैं। जो पृथ्वी के ऊपर हवाएं चलती हैं वो आ, दाब का जो अंतर होता है, प्रेशर का जो चेंज हो, आ, प्रेशर का जो वेरिएशन होता है उसी की वजह से चलती है, जिसे हम लोग प्रेशर ग्रेडियंट कहते हैं। तो जब ये बीच वाली जो हमारी समदाब रेखा है, जो इनके बीच का कह लीजिए पृष्ठ था, जब ये मुड़ गया तो बाकी की जो समदाब रेखाएं हैं इनमें भी मोड़ आ जाते हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं। अब हम लोग सेकेंड स्टेज पे पहुंच गए हैं। फर्स्ट स्टेज हम लोगों ने समझ ली, सेकेंड स्टेज पे पहुंच गए जहां पे इनमें जो आ, ये समदाब रेखाएं हैं इसमें मोड़ आ गए हैं। अच्छा देखिए इसके साथ ही क्या होगा, देखिए हम लोग जानते हैं कि अभी जैसे कि हम लोगों ने डिस्कस किया कि जहां पे आर्द्रता हवा में ज्यादा होती है उस हवा में अस्थायित्व ज्यादा होता है, यानी इनस्टेबिलिटी ज्यादा होती है। इनस्टेबिलिटी का क्या मतलब होता है कि हवा को आप जरा सा पुश कर दीजिए और बस ये समझिए ऊपर उठती हुई चली जाएगी, तो इसे कहते हैं इनस्टेबिलिटी। तो जहां पे हवा में आर्द्रता ज्यादा होगी वो हवा अस्थायित्व वाली होगी। आर्द्रता कहाँ पे ज्यादा है, यहाँ पे ज्यादा है, यानी कि जो हमारी गर्म वायु राशि है, उष्ण वायु राशि है, इसमें आर्द्रता ज्यादा है। दूसरी चीज क्या हम लोगों ने अभी देखी कि जो शीत वाताग्र है हमारा, ये लगातार, क्योंकि जो शीतल वायु राशि है उसका नेचर होता है कि वो उष्ण वायु राशि को ऊपर की तरफ ढकेलती है, तो जो हमारा शीत वाताग्र है वो लगातार उष्ण वाताग्र के ऊपर प्रेशर डाल रहा है, यानी इसे पीछे की तरफ ढकेल रहा है। इसकी वजह से क्या होता है, देखिए जो हवा है जिसमें अस्थायित्व है, यानी कि जो हमारी उष्ण वायु है जिसमें इनस्टेबिलिटी है, ये ऊपर की तरफ उठती है। अब देखिए हवा ऊपर की तरफ उठेगी और इसके पास क्या है, आर्द्रता या ह्यूमिडिटी है, तो थोड़ा सा ऊपर उठने के बाद ये ठंडी होगी। जब ठंडी होगी हवा तो जाहिर सी बात है इसके अंदर जो आर्द्रता है उसका कंडेंसेशन या संघनन होगा। जब हवा का संघन, जब जलवाष्प का संघनन होगा तो इससे बादल बनेंगे, और जब बादल बनेंगे तो हल्की सी बारिश भी हो जाएगी। लेकिन इसके बाद देखिए और एक चीज क्या होगी, जब वर्षा या प्रेसिपिटेशन होता है तो इसके परिणाम स्वरूप अभी मैंने आपको बताया था वाष्पन की जो गुप्त ऊष्मा है वो मुक्त हो जाती है, यानी कि हवा के पास जो ऊष्मा संरक्षित थी, बचा के जो हवा ने ऊष्मा रखी थी वो मुक्त हो जाती है। और जैसे ही ये ऊष्मा मुक्त होगी, यहाँ पे जो लो प्रेशर है वो और तगड़ा हो जाएगा, यानी यहाँ पे और मजबूत लो प्रेशर या निम्न दाब का जो क्षेत्र है वो और मजबूत हो जाएगा।
देखिए निम्न दाब क्षेत्र के मजबूत होने से क्या होगा, ये जो अभी आप देख रहे हैं किनारा, ये जो मुड़ा हुआ किनारा है, ये और ज्यादा मुड़ जाएगा और ज्यादा शार्प हो जाएगा। यानी कि अब ये किनारा और ज्यादा देखिए तेज हो चुका है। और दूसरी चीज आपको क्या दिख रही होगी कि जो ठंडा वाला शीत वाला हिस्सा है वो बहुत बड़े हिस्से में फैल गया है और जो गर्म वाला हिस्सा है उसका स्थान लगातार आ, कम होता जा रहा है। देखिए पहले दोनों 50-50% लिए थे, फिर शीत वाला जो हिस्सा था वो थोड़ा बढ़ गया शीत वायु राशि का। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि लगभग लगभग ज्यादातर देखिए ये वाला हिस्सा गर्म वाला है और बाकी का हिस्सा ठंडा वाला है। तो यहाँ पे आपको साफ दिख रहा होगा कि जो शीत वायु राशि है उसने उष्ण वायु राशि को काफी हद तक ऊपर ढकेल दिया है। इसके साथ ही जो कोरियालिस बल है, जो प्रवणता बल है, इस सब की वजह से फेरेल का जो नियम काम करता है, इस सब की वजह से यहाँ पे ये देखिए जो कह लीजिए वायु की दिशा है वो चक्राकार हो गई है। यहाँ पे अब वायु कैसी हो गई, चक्राकार या सर्कुलर हो गई है। और यहाँ पे क्या है, लो प्रेशर है। अभी मैंने आपको बताया क्योंकि यहाँ पे वाष्पन की कुछ गुप्त ऊष्मा भी मुक्त हुई है, तो यहाँ पे लो प्रेशर बढ़ गया है। लो प्रेशर तो पहले ही था क्योंकि हम लोगों ने देखा था तापमान वगैरह में अंतर था, तो यहाँ पे लो प्रेशर था और आसपास के क्षेत्र में हाई प्रेशर था। लेकिन अब ये लो प्रेशर या निम्न दाब का क्षेत्र और बढ़ गया है। और निम्न दाब क्षेत्र की जो खासियत है वो क्या है कि ये उच्च दाब से चारों तरफ से हवाएं अपनी तरफ खींचेगा। अब देखिए इसकी वजह से क्या होगा, जो साइक्लोन है अब ये एक मैच्योर स्टेज में आ गया है, एक ऐसी स्टेज में आ गया है जहां पे ये पूरी तरह से मैच्योर हो गया है और अब ये सबसे ज्यादा विनाशक हो गया है। चारों तरफ से ये हवाओं को खींचेगा, जैसा आप देख पा रहे हैं ये सारी हवाएं चारों तरफ से खींचती हुई जा रही हैं केंद्र की तरफ। और फिर क्या होगा, केंद्र में पहुंच के ये हवाएं ऊपर की तरफ उठेंगी। तो ये हमारी तीसरी स्टेज हो गई है जिसमें वाष्पन की जो गुप्त ऊष्मा मुक्त हुई थी उसकी वजह से ये जो किनारा था हमारा ये वाला, ये और ज्यादा शार्प हो गया। इसके और ज्यादा शार्प होने की वजह से यहाँ पे कह लीजिए एक तरह से लो प्रेशर बहुत ज्यादा हो गया, निम्न दाब का क्षेत्र बन गया बहुत तगड़ा वाला। और साथ में यहाँ पे क्योंकि कोरियालिस बल जो था वो काम कर रहा है, प्रवणता बल काम कर रहा है, फेरेल का नियम काम कर रहा है, इन सब के मिले जुले प्रभाव के चलते जो हवाओं की दिशा है वो सर्कुलर हो गई है, चक्राकार हो गई है। और ये चक्राकार हवाएं बहुत ज्यादा तेजी के साथ बह रही हैं और नीचे से उठती हुई ये हवाएं ऊपर की ओर जा रही हैं। तो ये थर्ड और मैच्योर स्टेज आ गई। अब देखिए जो चौथी स्टेज होती है उसको कहते हैं, उसमें जो चक्रवात के साथ होता है उसको कहते हैं ऑक्लूजन या संरोधन। ये क्या है, इस स्टेज में अब देखिए कोई भी चीज चाहे कितनी भी मजबूत हो एक समय पे नष्ट जरूर हो जाती है। तो ऑक्लूजन या संरोधन की वजह से ये जो हमारा चक्रवात है ये नष्ट होता है। देखिए एक्चुअली हुआ क्या, जो गर्म हवा थी उसको लगातार ऊपर उठाया जा रहा था, तो गर्म हवा ऊपर उठती गई उठती गई। एक समय आया कि सारी की सारी गर्म हवा, जो अधिकतर गर्म हवा है वो ऊपर चली गई, ऊपर उठ गई और नीचे जो है केवल ठंडी हवा यानी शीतल वायु राशि बची। देखिए जब मैं हवा कह रहा हूं तो इसका आप हर बार मतलब वायु राशि ही लगाइएगा, बोलचाल में समझाने में जो शब्द हैं वो थोड़े से गड़बड़ हो जाते हैं। तो शीतल वायु राशि जो है अब नीचे केवल वही बची हुई है और जो हमारी उष्ण वायु राशि है वो पूरी तरह से ऊपर की ओर चली गई है। अब देखिए शीतल वायु राशि क्या है, हाई प्रेशर का क्षेत्र बनाएगी और चक्रवात को कंटिन्यू रहने के लिए, लगातार काम करते रहने के लिए लो प्रेशर का क्षेत्र चाहिए होता है। जैसा हम लोगों ने देखा था यहाँ पे लो प्रेशर का क्षेत्र था, वो तो समाप्त हो जाएगा क्योंकि जो लो प्रेशर का क्षेत्र बनाने वाली गर्म हवा थी वो पूरी तरह से ऊपर उठ चुकी है। तो ऐसे में अब जो चक्रवात है वो धीरे-धीरे समाप्त होने लगेगा। अच्छा देखिए यहाँ पे एक दो बातें और हैं जो मैं आपको बताना चाहूंगा कि पहली बात तो है यहाँ पे देखिए जो समदाब रेखाएं थी वो बहुत पास-पास आ जाती हैं, इसीलिए हवा की गति भी ज्यादा होती है। इसे हम लोग कहते हैं वायु दाब की प्रवणता, दाब प्रवणता या वायु दाब प्रवणता इसी को कहते हैं। जब देखिए वायु प्रवणता का मतलब होता है कि जैसे समदाब रेखाएं हैं ये दूर दूर हैं तो हवा की गति धीरे होगी, और जब ये पास पास आ जाएंगी इसका मतलब है कि बहुत कम दूरी पे प्रेशर बदल रहा है, बहुत ज्यादा तेजी से प्रेशर बदल रहा है। जितनी तेजी से प्रेशर बदलेगा उतनी तेज हवाएं चलेंगी। तो यहाँ पे क्या होता है कि हवाओं की गति बहुत ज्यादा हो जाती है। उसका कारण क्या है कि समदाब रेखाएं बहुत पास पास आ जाती हैं और तेज मोड़ पड़ जाते हैं यहाँ पे और चक्राकार हवाएं चलती हैं। तो फ्रेंड्स ये आपका जो चक्रवात का बनने से लेके मैंने थर्ड स्टेज में आपको कुछ चीजें और ऐड कर दी हैं। और देखिए ये चक्रवात के बनने से लेके स्टेज वन जहां पे विपरीत दिशा में हवाएं चल रही थी एक दूसरे के, उसके बाद स्टेज टू जहां पे ये मोड़ आ गया, स्टेज थ्री जहां पे समदाब रेखाएं पास पास आ गई, और स्टेज फोर जो ऑक्लूजन या संरोधन की स्टेज है, इसको आपको मैंने समझा दिया है और इसकी जो पीडीएफ है वो आपको Telegram Group पे अवेलेबल रहेगी।